हेलो, गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age पे एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में अद्वैतवाद के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, जो अद्वैतवाद है ये शंकराचार्य का दर्शन था और इसमें शंकराचार्य ने सृष्टि के बारे में काफी कुछ बताया है। तो इसी इन्हीं सब बातों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। कई बार एग्जाम में अद्वैतवाद के बारे में पूछ लेते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं अद्वैतवाद क्या था। शंकराचार्य संस्कृत के प्रकांड पंडित थे। उनका मत अद्वैतवाद के नाम से विख्यात है। यह उपनिषदों के बहुत निकट है। प्रस्थान त्रयी अर्थात उपनिषद, ब्रह्म सूत्र तथा गीता पर लिखे गए भाष्यों के माध्यम से शंकराचार्य ने अपने मत का प्रतिपादन एवं समर्थन किया है। उपनिषदों में वर्णित विभिन्न दार्शनिक सिद्धांतों को एक सूत्र में पिरोकर उन्होंने उनको एक क्रमबद्ध दर्शन का रूप प्रदान किया है। अद्वैत वेदांत की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार से हैं, देखिएगा क्या क्या है। निखिल सृष्टि में एकमात्र ब्रह्म ही सत्य है। यह दृश्यमान जगत माया का कार्य होने के कारण मिथ्या है। जीव अर्थात आत्मा तथा ब्रह्मा में कोई भेद नहीं है। सबसे पहले पढ़ते हैं ब्रह्म। अद्वैत मत के अनुसार सृष्टि में एकमात्र तात्विक पदार्थ ब्रह्म ही है। वह एक ऐसी सत्ता है जो सर्वव्यापी, निराकार, निर्विकार, अविनाशी, अनादि, चैतन्य तथा आनंद स्वरूप है। शंकर ने ब्रह्म का अस्तित्व सिद्ध करने के लिए किसी युक्ति अथवा प्रमाण की आवश्यकता नहीं समझी है। वह परमाणु का विषय नहीं है, वह ज्ञान का भी विषय नहीं है। ज्ञान का विषय वह हो सकता है जिसे सीमित या परिच्छिन्न किया जा सके। ब्रह्म चूंकि असीम एवं अपरिच्छिन्न है, अतः वह ज्ञान का विषय नहीं हो सकता है। अपनी आत्मा के अस्तित्व से ही ब्रह्म की सिद्धि हो जाती है। श्रुतियां भी उसके अस्तित्व का प्रमाण हैं, जिनके अनुसार एक को जानने से सब कुछ ज्ञात हो जाता है। ब्रह्म को सच्चिदानंद कहा गया है। इसका अर्थ यह है कि सत्य, चैतन्य तथा आनंद स्वरूप है। उसे सत्य, ज्ञान तथा अनंत कहकर भी वर्णित किया गया है। ब्रह्म निर्गुण होने के कारण बुद्धि की सभी सीमाओं से परे है, जिससे संबद्ध होने के कारण वह सगुण अथवा सविशेष प्रतीत होता है। यही ईश्वर है जो सृष्टि का कर्ता, पालक तथा संहारक प्रतीत होता है। इसी रूप में ईश्वर की उपासना की जाती है। यह व्यवहारिक दृष्टि है। पारमार्थिक दृष्टि से विचार करने पर ब्रह्म सभी विशेषणों से परे हो जाता है।
शंकर इसे परब्रह्म कहते हैं। यही ब्रह्म का वास्तविक स्वरूप है। ब्रह्म के अलावा कोई शक्ति नहीं है तथा इसके अंदर भी कोई शक्ति नहीं है। उसमें किसी भी गुण का आरोप नहीं किया जा सकता है। माया यद्यपि उसकी शक्ति है, किंतु फिर भी वह माया से लिप्त नहीं है। वह अनंत एवं अद्वितीय है। व्यवहारिक दृष्टि से ब्रह्म में जिन गुणों तथा उपाधियों का आरोप किया जाता है, वह वस्तुतः उसका तटस्थ लक्षण है। सृष्टि का कर्ता, पालक एवं संहारक होना उसका औपाधिक अर्थात आगंतुक गुण है, वास्तविक स्वरूप नहीं है। इससे भिन्न ब्रह्म के स्वरूप लक्षण है, जिसमें वह अद्वैत, निर्गुण एवं निर्विकार है। शंकर इसे स्पष्ट करने के लिए नट की उपमा देते हैं। एक साधारण नट रंगमंच पर राजा की भूमिका प्रस्तुत करते हुए विविध प्रकार के राजोचित कार्य करता है। उसका राजत्व नाटक के चलते रहने तक ही है, बाद में फिर वह सामान्य नट बन जाता है। यहाँ नाटक की दृष्टि से नट में जो राजोचित गुण मिलते हैं, वे उसके तटस्थ लक्षण हैं, जो उसके वास्तविक स्वरूप को बाधित नहीं करते। वस्तुतः वह व्यक्ति नट ही है जो उसका स्वरूप लक्षण है। इसी प्रकार ब्रह्म तटस्थ लक्षण धारण कर जगत की रचना करता है तथा सगुण हो जाता है, किंतु परमार्थतः वह निर्गुण और निर्विकार ही है। यही उसका स्वरूप लक्षण है जो किसी भी प्रकार की उपाधियों के द्वारा बाधित नहीं किया जा सकता। शंकर के अनुसार जो तत्वज्ञानी लोग हैं वे ब्रह्म को इसी रूप में देखते हैं तथा उसके विशेषणों तथा उसकी उपाधियों को मिथ्या मानते हैं। इस प्रकार व्यवहारिक दृष्टि से विचार करने पर परम तत्व ईश्वर है तथा पारमार्थिक दृष्टि से वह ब्रह्म है। शंकर ईश्वर को अपर ब्रह्म तथा ब्रह्म को पर ब्रह्म कहते हैं। अब देखिएगा, आत्मा यह ब्रह्म का ही पर्याय है तथा दोनों में कोई भी भेद नहीं है। एक ही परम तत्व आंतरिक रूप से आत्मा तथा बाह्य रूप से ब्रह्म है। अद्वैत मत के अनुसार यह स्वयं सिद्ध है तथा इसका अस्तित्व सिद्ध करने के लिए कोई प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है। सभी को अपने अस्तित्व का बोध होता है, यह कोई नहीं कहता है कि मैं नहीं हूँ। ब्रह्म के समान ही यह सत, चित्त तथा आनंद स्वरूप है। चैतन्य इसका आगंतुक गुण नहीं है, अपितु इसका स्वरूप ही है। आत्मा के अस्तित्व को कोई भी अस्वीकार नहीं कर सकता, क्योंकि अस्वीकार करने वाला स्वयं आत्मा ही है। इसके विषय में कोई शंका भी नहीं कही जा सकती, क्योंकि यह सभी संचयों का आधार है। उपनिषदों में बारंबार ब्रह्म तथा आत्मा की एकता बताई गई है।
आत्मा नित्य प्रकाश अर्थात ज्ञान स्वरूप है, वह न करता और नहीं भोगता है। यह शरीर, इंद्रिय, अंतःकरण आदि से पृथक है। बुद्धि आदि उपाधियों से संयुक्त होने पर यह अपने को कर्ता तथा भोक्ता मानने लगता है। जब आत्मा अज्ञान की उपाधि से परिच्छिन्न हो जाती है, तब वह जीव कहलाने लगता है। यह अज्ञान अथवा अविद्या ही है, जिसके कारण आत्मा कभी अपने को शरीर, कभी इंद्रिय तथा कभी अन्य कुछ समझने लगता है। तत्वतः आत्मा इन सभी से भिन्न मनुष्य के शरीर के अंदर विद्यमान है। यही ब्रह्म या आत्मा संपूर्ण जगत का आधार है। अज्ञान का आवरण हटने पर आत्मा अपने विशुद्ध स्वरूप को प्राप्त कर लेता है। शंकर यह नहीं मानते कि आत्मा ब्रह्ममय हो जाता है, अपितु उनका मत है कि यह सदैव ब्रह्म ही है, कभी उससे भिन्न नहीं है। ब्रह्म या आत्मा के अलावा अथवा उसके अंदर भी कोई दूसरी शक्ति नहीं है, ऐसा शंकर का स्पष्ट मत है। शंकर के अनुसार ब्रह्म या आत्मा पारमार्थिक सत्ता है, जबकि ईश्वर तथा जीव व्यवहारिक सत्ताएँ भी हैं। भौतिक दृष्टि से ईश्वर तथा जीव में भेद है, दोनों में स्वामी तथा सेवक का संबंध है। ईश्वर नियंता है तथा जीव शासित है। जीव कर्ता तथा भोक्ता है, पाप पुण्य प्राप्त करता है तथा वही सुख दुख का अनुभव करता है। इसके विपरीत ईश्वर इन उपाधियों से रहित है, वह सर्वज्ञ, शक्तिमान तथा पूर्ण है। वह जीव के भोगों को भोगने वाला है। मुंडकोपनिषद में इनका रूपकात्मक वर्णन करते हुए बताया गया है। साथ रहने वाले तथा समान आख्यान वाले दो पक्षी एक ही वृक्ष का आश्रय लेकर रहते हैं, किंतु उनमें से एक स्वादिष्ट पीपल अर्थात कर्म फल का भोग करता है तथा दूसरा साक्षी मात्र है। ईश्वर तथा जीव दोनों ही ब्रह्म के रूप हैं, जिनमें पारमार्थिक सत्ता वही है जिस प्रकार अंधकार में रस्सी में सांप तथा सीप में रजत का आभास हो जाता है, उसी प्रकार अज्ञातवश अद्वैत ब्रह्म या आत्मा में जीव का आभास हो जाता है। अगला देखिएगा, मायावाद या माया का सिद्धांत। अद्वैत मत में माया अज्ञान अथवा अविद्या का महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके माध्यम से जगत को विवृत करने का प्रयास किया गया है। शंकर ने माया तथा अविद्या का प्रयोग प्रायः समान अर्थ में किया है। वे अध्यास को अविद्या कहते हैं, जहां जो वस्तु नहीं है वहां उसे कल्पित करना भी अध्यास है। रस्सी में प्र की प्रतीति अध्यास का एक उदाहरण है। इसी प्रकार ब्रह्म के अलावा जो कुछ भी प्रतीति है वह माया या अविद्या है।
माया की दो शक्तियां हैं, आवरण तथा विक्षेप। प्रथम के द्वारा वह सत्य को ढक लेती है तथा द्वितीय के द्वारा वह उस पर दूसरी वस्तु को आरोपित कर देती है। इसी के कारण ब्रह्म ईश्वर तथा आत्मा जीव बन जाता है। अगला देखिएगा, शंकर ने माया की निम्नलिखित विशेषताएं निरूपित की हैं। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि शंकराचार्य द्वारा माया की जो विशेषताएं बताई गई हैं वो कौन कौन सी हैं। तो देखिएगा, माया ब्रह्म की अंतर्निहित शक्ति है। यह पूर्णतया ब्रह्म पर आश्रित एवं उससे अभिन्न है। यह ब्रह्म के समान ही अनादि है। ब्रह्म तथा माया का संबंध तादात्म्य में कहा जाता है। यद्यपि माया ब्रह्म की शक्ति है, किंतु ब्रह्म उससे लिप्त नहीं है। जो संबंध अग्नि तथा उसकी दाहकता में है वही ब्रह्म तथा माया में है। सृष्टि रचना के निमित्त ब्रह्म इस शक्ति को धारण करता है। वह अपनी इच्छा अनुसार इसका परित्याग कर सकता है। माया जड़ है, जबकि ब्रह्मा विशुद्ध चैतन्य स्वरूप है। माया सद सद द्विवर्चनीय अर्थात सत्य असत्य अथवा इन दोनों से परे है। यह सत्य नहीं है क्योंकि ब्रह्म से पृथक इसकी कोई सत्ता नहीं है। संसार को अध्यास रूप में प्रस्तुत करने के कारण यह असत्य भी नहीं है। ज्ञान के उदय के साथ माया विनष्ट हो जाती है, अतः यह सत्य नहीं है। किंतु जब तक अज्ञान रहता है तब तक यह बनी रहती है, अतः हम इसे असत्य भी नहीं मान सकते। यह पूर्णतः अनिर्वचनीय है। माया की सत्ता व्यवहारिक है, यह विवर्त मात्र है। यह अध्यास तथा भ्रांति स्वरूप है, यह मिथ्या ज्ञान है। माया का विनाश ज्ञान से संभव है। विद्या के उदित होते ही अविद्या का विलोप हो जाता है। माया का आश्रय तथा विषय दोनों ही ब्रह्म है। यह त्रिगुणात्मिका त्रिगुणात्मिका अर्थात सत्व, रज तथा तम इन तीनों गुणों से युक्त है। इनके बिना माया का कोई अस्तित्व नहीं है। माया के इन्हीं तीनों गुणों के कारण जगत में नाम रूप की विभिन्नता देखने को मिलती है। इस प्रकार माया ब्रह्म की एक ऐसी शक्ति है जिसके ऊपर संसार का समस्त व्यवहार निर्भर करता है। शंकर के अनुसार जो ज्ञानी पुरुष हैं वे इस माया की शक्ति से भ्रमित नहीं होते हैं तथा संपूर्ण सृष्टि में एक ही पारमार्थिक सत्ता के दर्शन करते हैं। जगत की सृष्टि। शंकर के अनुसार जगत मायावी ईश्वर का कौतुक मात्र है जो अपनी क्रीड़ा के निमित्त इसकी रचना करता है। ब्रह्म निर्गुण तथा निर्विशेष होने से जगत का कारण नहीं हो सकता।
अतः यह संसार माया का ही कार्य है। माया अपनी आवरण शक्ति से ब्रह्म के वास्तविक स्वरूप को ढक लेती है तथा विक्षेप शक्ति से उसमें नाम रूपात्मक जगत का अध्यास कर देती है। सांख्य मत के समान शंकर भी सत्कार्यवाद के इस सिद्धांत को मानते हैं कि कार्य अपने कारण से भिन्न नहीं होता। किंतु सांख्य मत के अनुसार जहाँ कारण का कार्य अपने कारण से भिन्न नहीं होता, किंतु सांख्य मत के अनुसार जहाँ कारण का कार्य में वास्तविक परिवर्तन होता है, वहाँ शंकर के अनुसार यह परिवर्तन आभास मात्र है, कार्य में कोई भी विकार नहीं उत्पन्न होता। इसे विवर्तवाद की संज्ञा दी गई है। इसके अनुसार किसी कार्य के उत्पन्न होने पर उसके कारण भूत द्रव्य में कोई विकार नहीं आता। वस्तुतः सभी विकार आभास मात्र होते हैं। यह माया या अविद्या है जो सत में असत का आभास कराती है। यह परिवर्तनशील जगत आभास मात्र है। इस प्रकार अद्वैत मत के अनुसार निर्विकार ब्रह्म वह अधिष्ठान है जिसके ऊपर माया दृश्य जगत का अध्यास कर देती है। ब्रह्म की सत्ता सभी में विद्यमान है, यह स्वयं प्रकाश है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि उसमें अपने को प्रकट करने का स्वाभाविक गुण है। जो असत है वह कभी भी अपने को प्रकट नहीं कर सकता है। अतः सत एवं चैतन्य स्वरूप ब्रह्म ही अपने को नाना रूपों में प्रकट कर सकता है। शंकर तीन प्रकार की सत्ताएं स्वीकार करते हैं। देखिएगा कौन कौन सी है: प्रतिभासित सत्ता, व्यवहारिक सत्ता और पारमार्थिक सत्ता। प्रतिभासित सत्ता किसी वास्तविक वस्तु में जो मिथ्या प्रतीति या अभ्यास हो जाता है उसे प्रतिभासित सत्ता कहते हैं। जैसे रस्सी से सर्प तथा सुक्ति में रजत की प्रतीति। ज्ञान के उदय के साथ ही इसका अंत हो जाता है। व्यवहारिक सत्ता जिन विषयों को हम साक्षात देखकर उनका ज्ञान प्राप्त करते हैं वे इसके अंतर्गत आते हैं। यह सत्ता प्रथम की अपेक्षा अधिक यथार्थ होती है, किंतु यह अंततः सत्य नहीं है। संसार की सभी दृश्यमान वस्तुएं इसी के अंतर्गत हैं। पारमार्थिक सत्ता यह सर्वथा एक समान एवं अबाधित होती है। यही ब्रह्म या आत्मा है। शंकर संसार को पूर्ण रूपेण मिथ्या नहीं मानते। उनके अनुसार व्यवहारिक दृष्टि से यह सत्य है, इसी से हमारा लोक व्यवहार चलता है, किंतु यह दृष्टि सामान्य मनुष्यों की है। ज्ञानियों की दृष्टि में तो एकमात्र सत्ता ब्रह्म ही है तथा अन्य सभी उसी के विवर्त हैं।
बंधन तथा मोक्ष। अन्य भारतीय दर्शनों दर्शनों की भांति वेदांत भी बंधन तथा मोक्ष की समस्या पर विचार करता है। शंकर के अनुसार मोक्ष मानव जीवन का परम पुरुषार्थ है, जो इसे नहीं प्राप्त करता वह आत्महा है। यह संसार असत्य तथा दुखों से परिपूर्ण है, केवल ब्रह्म ही सत्य चित्त तथा आनंद अर्थात सच्चिदानंद है। जीव अपने विशुद्ध रूप में ब्रह्म ही है, किंतु अविद्या या अज्ञान के कारण यह अपना समीकरण शरीर, इंद्रिय, मन आदि से स्थापित कर लेता है और अपने को कर्ता एवं भोक्ता मानने लगता है। यह संसार के नाना सुख दुखों को भोगता है तथा विविध कर्मों को करता है। जीव भ्रांत होकर संसार तथा उसके विषयों को सत्य समझने लगता है। शरीर को आत्मा मानकर मनुष्य संसार चक्कर में घूमता रहता है। शंकर के अनुसार आत्मा का अपने विशुद्ध स्वरूप में स्थित होना ही मोक्ष है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि आत्म साक्षात्कार अथवा आत्मज्ञान ही मोक्ष है। क्योंकि आत्मा तथा ब्रह्मा एक ही हैं, अतः आत्म साक्षात्कार ही ब्रह्म साक्षात्कार है। शंकर इस बात पर बारंबार बल देते हैं कि परम तत्व का साक्षात्कार केवल ज्ञान से ही संभव है। अविद्या अथवा अज्ञान ही हमारे बंधन का कारण है, जिसकी निवृत्ति ज्ञान के उदय से हो सकती है। कर्म तथा भक्ति मोक्ष के मार्ग में सहायक हो सकते हैं, किंतु ये प्रमुख साधन नहीं है। कर्म तथा उपासना परम तत्व के ज्ञान की प्रेरणा उत्पन्न कर सकते हैं तथा हमारे मस्तिष्क को शुद्ध बनाकर हमें ज्ञान प्राप्ति के योग्य बना सकते हैं, किंतु यह केवल ज्ञान ही है जो अंत में मोक्ष की प्राप्ति करा सकता है। शंकर के मत में ज्ञान तथा कर्म दोनों भिन्न भिन्न हैं तथा इनका एकीकरण संभव नहीं है। कर्म से केवल चित्त की शुद्धि होती है, परम ब्रह्म की प्राप्ति नहीं। आत्मा कर्ता तथा भोक्ता नहीं है, अतः जीव के कार्यों से उसका कोई संबंध नहीं है। इस प्रकार ये दोनों परस्पर विपरीत हैं। कर्म केवल उनके लिए है जो अविद्याग्रस्त है, न कि प्रबुद्ध व्यक्तियों के लिए। शंकर ने मोक्ष के अधिकारी के लिए निम्नलिखित साधनों से युक्त होना अनिवार्य बताया है। उसे नित्य और अनित्य पदार्थों का बोध होना चाहिए। उसे लौकिक तथा पारलौकिक दोनों प्रकार के भोगों की इच्छा को त्याग देना चाहिए। उसे शम, दम, श्रद्धा, समाधान, उपरति तथा तितिक्षा इन छह साधनों से युक्त होना चाहिए। शम तथा दम से तात्पर्य क्रमशः मन तथा इंद्रियों के संयम और नियंत्रण से है। वेदांत में निष्ठा रखना श्रद्धा है। चित्त को ज्ञान के साधन में नियुक्त करना समाधान तथा नियुपरति है। सर्दी, गर्मी आदि सहन करने की शक्ति को तितिक्षा कहा गया।
गीता में भी वर्णित है कि सर्दी, गर्मी तथा सुख दुख देने वाले इंद्रिय और विषयों के संयोग अक्षण भंगुर तथा अनित्य हैं, अतः तुम उनको सहन करो। जिस पुरुष को ये व्यथित नहीं करते वही मोक्ष के योग्य होता है। मोक्ष के साधन में इसके लिए प्रबल उत्कंठा होनी चाहिए। उपयुक्त साधनों को साधन चतुष्टय की संज्ञा दी गई है। इनसे युक्त व्यक्ति ही ज्ञान तथा उसके माध्यम से मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। इन चार साधनों से समन्वित व्यक्ति को किसी ऐसे योग्य गुरु की शरण में जाना चाहिए जो स्वयं ब्रह्मज्ञानी हो। इस प्रकार शंकर गुरु की महत्ता को भी स्वीकार करते हैं। गुरु विद्यार्थी को वेदांत की शिक्षा देकर ये ज्ञान करा देता है कि उसके अंतःकरण में स्थित शुद्ध चैतन्य स्वरूप नित्य एवं निर्विकार आत्मा ही ब्रह्म है। इसी को उपनिषद तत्त्वम असि कहते हैं। इस अवस्था को श्रवण कहा जाता है, जिसमें मोक्ष का पिपासु व्यक्ति योग्य गुरु के उपदेश ग्रहण करता है। इसके बाद मनन की अवस्था है, इसमें मोक्षार्थी गुरु के उपदेश पर युक्ति पूर्वक विचार करता है। निरंतर अभ्यास से उसके हृदय में अहम ब्रह्मास्मि अर्थात मैं ही ब्रह्म हूँ की भावना जागृत हो जाती है। मोक्षार्थी इसी का रट लगाता है। अंतिम अवस्था निधिध्यासन है, जिसमें वह तत्व के ध्यान में लीन हो जाता है। उसके हृदय में स्थित अविद्या का नाश हो जाता है, जिससे स्वयं प्रकाश आत्मा या ब्रह्म प्रकाशित हो उठता है तथा व्यक्ति उसका साक्षात्कार कर लेता है। यही शंकर के अनुसार मोक्ष की अवस्था है। इस प्रकार मोक्ष का अर्थ है अविद्या अथवा अज्ञान को ज्ञान के द्वारा दूर करना। शंकर दो प्रकार की मुक्ति मानते हैं, जीवन मुक्ति तथा विदेह मुक्ति। ज्ञान प्राप्त किया हुआ व्यक्ति तत्काल मुक्त हो जाता है, यद्यपि उसका भौतिक शरीर बना रहता है। शरीर प्रारब्ध कर्मों का फल होने के नाते तत्काल नष्ट हो जाता है। जीवन मुक्त व्यक्ति सांसारिक कर्मों को निष्काम भाव से करता है। वह उनसे उसी प्रकार निर्लिप्त रहता है जैसे कमल के पत्ते पर पड़ा हुआ जल बिंदु। वह सांसारिक प्रपंचों के भ्रम में पुनः नहीं फंसता। ज्ञान रूपी अग्नि उसके पहले से संचित कर्मों को भस्म कर देती है, जिससे उसके द्वारा किए जाने वाले कर्म नए फलों को नहीं उत्पन्न करते। ज्ञानी व्यक्ति संसार में रहते हुए भी सुख दुख, हानि लाभ, निंदा स्तुति आदि से कभी भी चलायमान नहीं होता है। शंकर निष्काम कर्म की महत्ता को स्वीकार करते हैं। मीमांसा दर्शन में यज्ञादि यज्ञादि कर्मों के अनुष्ठान पर ही बल दिया गया है, किंतु शंकर इन्हें त्याज्य एवं मोक्ष प्राप्ति के मार्ग में बाधक समझते हैं। कर्म तीन प्रकार के बताए गए हैं, संचित, प्रारब्ध और क्रियमाण। संचित कर्म से तात्पर्य पूर्व जन्मों के जमा हुए कर्मों से है। पूर्व काल के वे कर्म जिनका फल भोग किया जाता है, प्रारब्ध कहे जाते हैं तथा इसी जीवन के जमा कर्मों को क्रियमाण कहा जाता है। ज्ञान की प्राप्ति होने पर संचित कर्मों का लक्ष्य तथा क्रियमाण कर्मों का निरोध हो जाता है, किंतु प्रारब्ध कर्म बने रहते हैं तथा शरीर को उनका फल कुछ काल तक भोगना पड़ता है। कर्म से है उसकी शक्ति समाप्त हो जाती है। इसके साथ ही भौतिक शरीर का नाश हो जाता है। ये विदेह मुक्ति है। ज्ञानी व्यक्ति का पुनर्जन्म नहीं होता है, वह और वह सदा के लिए भवन बंधन से छुटकारा पा जाता है। शंकर इस बात को नहीं मानते कि मोक्ष कोई नई अवस्था है। उनके अनुसार यह प्राप्त की ही प्राप्ति है। आत्मा सदैव नित्य एवं मुक्त है, केवल अज्ञानावरण से वह बंधनग्रस्त दिखाई देता है। मोक्ष की अवस्था परमानंद की अवस्था है। पूर्ण तथा अखंड ब्रह्म आनंदमय है, अतः उसका साक्षात्कार कर आत्मा भी आनंदमय हो जाता है। आत्मा का व्यक्तित्व परमात्मा में मिलकर एकाकार हो जाता है। इस अवस्था को प्राप्त होने पर कोई भेद शेष नहीं रह जाता तथा सभी प्रकार के नाना तत्व एवं भ्रांतियां समाप्त हो जाती हैं। तो इस वीडियो में हमने शंकराचार्य के अद्वैतवाद के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको और भी नए नए वीडियो इतिहास विषय से संबंधित मिलेंगे जो आपकी एग्जाम में बहुत सहायता करेंगे। तो इसी प्रकार बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।